हे गाइस नमस्कार, welcome आप सबका फिर से हमारे इस organic green garden channel पर, और आप बने हैं मेरे साथ यूट्यूब चैनल पर। साथ में उम्मीद रखता हूं कि आप भी स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे। दोस्तों आज आपके साथ एक ऐसा वीडियो शेयर करने वाला हूं जिन्हें देखकर आपके हौसले और भी बुलंद होने वाले हैं। ये आप देख सकते हैं, हमने अपने टेरेस के ऊपर बहुत सारे ऐसे वेजिटेबल है जिन्हें उगा रखा है और बहुत ही कम खर्च में बिल्कुल organic तरीके, organic खाद यूज करके जो हमारे घर खाद जो होते हैं वो अवेलेबल होती है। बिल्कुल बहुत ही आ, कम खर्च पे आप इस तरह से सब्जियाँ उगा सकते हैं। ये आप देख सकते हैं। इसकी अलग-अलग वीडियो हमने एक सेपरेट वीडियो आ, अपने चैनल पर अपलोड कर रखी है, शायद आपने देखे भी होंगे। तो बहुत सारे वीडियो है इस तरह की। अगर आप देखना चाहते हैं सभी की अलग-अलग वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आप जाके देख सकते हैं। सभी की लिंक मैंने शेयर कर दी है, आप चाहें तो वहां से देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, birnjal है, टमाटर है और बहुत सारे मिर्च की भी फ्रूटिंग लगी हुई है। तो आ, दोस्तों इस भागदौड़ की ज़िंदगी में हम अपना सेहत का ख्याल सही तरीके से नहीं रख पाते हैं। वैसे ही बाज़ार में जो भी सब्जियां ज़्यादातर उगा आ, मिलते हैं वो अधिकतर केमिकल खाद का यूज किया जाता है, केमिकल पेस्टिसाइड का यूज किया जाता है, बट फिर भी हम खा ही रहे हैं। मुझे लगता है कि अगर थोड़ी बहुत हम मेहनत करते हैं तो कुछ इस तरह से हम अपने टेरेस के ऊपर में बहुत सारी सब्जियां उगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं। आपके साथ मैं पूरी डिटेल वीडियो, कई वीडियो मैंने शेयर की है, आपको यकीन होगी क्योंकि मैं वीडियो के माध्यम से मैं आपको दिखा रहा हूँ। बहुत ही कम स्पेस पे ये grow bag जो आप देख रहे हैं, ब्लैक नर्सरी बैग बोलते हैं इसे, नर्सरी grow beg होती है। ये आपको गार्डनिंग शॉप पे मिल जाएगी। एक grow beg आपको लगभग पाँच रुपये लगेगी और मिट्टी और कुछ खाद है, कुछ फर्टिलाइज़र है जो आप अपने घर पे भी बना सकते हैं, बिल्कुल कम खर्च में उगा। ये सारी सभी अलग-अलग वीडियो हमने बनाई है, अलग-अलग वीडियो और कौन सी खाद हमें डालनी है, किस तरह की सोइल होनी चाहिए, बिल्कुल सेपरेट वीडियो मैंने अपलोड कर रखा हूँ मैं अपने चैनल पे। तो अभी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो सारी वीडियो की लिंक अलग-अलग मौजूद होगी। आप अलग-अलग वीडियो देख करके आप देख सकते हैं कि मैंने कौन सी सोइल, कौन सी मिट्टी, कौन सी खाद यूज की है। तो मुझे लगता है कि आप भी कुछ इस तरह से उगा सकते हैं। तो अभी आप और भी आगे देखें, चलिए मैं आपको शिमला मिर्च दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, आ, बहुत अच्छी फ्रूटिंग हुई है। ये आप देख सकते हैं पंद्रह इंच के गमले हैं जो कि फ्रूटिंग भी बहुत ही ज़बरदस्त हुई है। organic खाद है, कोई भी केमिकल खाद का इस बार मैंने यूज नहीं की है। पेस्टिसाइड भी organic ही लेके मैं चल रहा हूँ डेली बेस पे, ये जो कि नीम ऑयल होती है। नीम ऑयल मैं डेली बेस पे यूज करता हूँ, जो कि हर पंद्रह दिन के बाद एक बार पूरी तरह से स्प्रे करता हूँ, फॉलियर स्प्रे, ताकि आप देख सकते हैं पत्ते की साइन भी और फ्रूटिंग तो अभी आप देख सकते हैं, फ्लावरिंग भी बन रही है, then fruiting भी आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त लग रही है। तो एक टाइम पे हमें इसे हार्वेस्ट भी करनी होती है, मतलब जो मैच्योर होने लगती है तो उसे मुझे तोड़नी पड़ती है, जिससे कि टाइम से फिर से उसमें फ्रूटिंग लग सकती है।
और इस तरह से मेहनत करने से इवन कि आप जब एक बार इस गमले में मिट्टी भरते हैं तो वो मिट्टी आपके पास कितनी दिनों तक चल सकती है, मतलब बहुत मिट्टी कभी हमारी ख़राब नहीं होती है, ये आप देख सकते हैं। बस शर्ते हमें थोड़ी केमिकल खाद ओवर यूज नहीं करनी होती है, सिर्फ organic खाद यूज करें। ये आप देख सकते हैं एक नर्सरी grow bag में आप ये birnjal देख सकते हैं। एक grow bag में आप देख सकते हैं आपके सामने कितनी birnjal लगी हुई है। चलिए मैं आपको सामने से दिखाता हूँ कि सिर्फ एक ही grow bag में इतनी सारी हमें फ्रूटिंग मिली है। ये आप देख सकते हैं, काउंट अगर आप करना चाहें तो आप कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं बहुत सारी फ्रूटिंग है, आ, कुछ बड़ी भी हो चुकी है, कुछ अभी मैच्योर हो रही है, आप ये देख सकते हैं। तो अच्छी फ्रूटिंग लगती है। बस ज़रूरी होती है हमें ध्यान रखनी होती है सॉइल के ऊपर, वाटरिंग के ऊपर, खाद के ऊपर। तो समय से हमें खाद देने से पौधे की ग्रोथ अच्छी होती है फ्यूचर में और हमें फ्रूट भी फ्रूटिंग भी अच्छी मिल पाती है। तो डिटेल वीडियो आपको देखनी होगी, हमारी कंप्लीट वीडियो है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आप जाके आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप ज़रूर हमारे कमेंट बॉक्स में लिख भेजिए। और इस विंटर सीजन में मैं सितंबर तक बहुत सारे वेजिटेबल की सीडलिंग करने वाला हूं, जो कि ज़्यादातर मैं विंटर सीजन में ही वेजिटेबल को ग्रो करता हूं। तो आप हमारे चैनल पर जुड़े रहें, बहुत सारी इस तरह की वीडियो मैं आपके साथ टाइम टू टाइम शेयर करता रहूँगा। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब आप कर।